गरीब जेठानी आई शहर। मुंबई जैसे बड़े शहर में पायल अपने पति करण के साथ आराम से रहती थी। ना सर पर सास ससुर, ना आगे पीछे ननद जेठानी, किसी चीज की कोई टेंशन नहीं।
ये बहुत सही किया तूने, जो शादी के पहले ही अलग होने की शर्त रख दी थी, वरना उस गांव के घर में तू कैद हो जाती। गोबर भैंस झोपड़ी में तेरे दिन बीतती।
<laughs> मैं इतनी भी पागल नहीं हूँ इतनी। मैं उन लड़कियों में से नहीं हूँ जो प्यार में सूखी रोटी खाकर रह ले। शीश महल ही मुझको भाए, मुझसे सूखी रोटी ना अंदर जाए।
<laughs> मान गए बहन तुझे। वैसे अच्छे खासे दिनों तक तेरा रिलेशनशिप चला था। अब मान ले करण की प्लेसमेंट नहीं होती तो क्या तू उससे शादी नहीं करती?
अरे तो कौन सी उसकी अच्छी प्लेसमेंट हुई थी? बीच में तो नौकरी भी चली गई थी उसकी, इसीलिए तो मैंने सगाई के बाद काफ़ी देर ब्रेक लेकर रखा था कि अब इसकी नौकरी हो तब मैं शादी करूं। अरे भाई कहाँ रखेगा मुझे उस गांव में? लड़का मेरे खर्च उठाने लायक तो हो। पर पता नहीं मेरे जेठ जेठानी को उस गांव में क्या दिखता है जो गांव छोड़कर बाहर जाना ही नहीं चाहते। शादी के बाद आज तक मैंने उनका मुंह तक नहीं देखा।
गांव में तुम्हारा भी हिस्सा होगा ना? कहीं तुम्हारी जिठानी तुम लोगों के हिस्से को खाने के लिए तो गांव में नहीं बैठी हुई है। पता भी नहीं चलता यार, यहाँ एक फ्लैट लेकर लोग खुद को अमीर समझ लेते। गांव में ना लाख लाख रुपए की गाय होती है उनके पास,
सौ दो सौ एकड़ प्लॉट्स होते हैं,
अरबों की प्रॉपर्टी होती है यार इन गांव वालों के पास। तेरे हिस्से बीस हेक्टेयर का भी प्लॉट हुआ ना तो it's a huge number.
हम्म, बिल्कुल सही कहा यार तूने इतनी, ये तो मैंने सोचा ही नहीं था। और हाँ यार इतनी, यू आर राइट, अगर हमारी कोई ऐसी प्रॉपर्टी गांव में है तो मुझे पता तो होना चाहिए ना यार। रात को जैसे ही करण आता है, पायल अच्छा खासा माहौल बना लेती है और कोने में मुंह फुलाकर बैठ जाती है।
क्या बात है, आज मेरी चिड़िया चहचहा नहीं रही।
हाथ मुंह धो लो करण, मैं अभी तुम्हारे लिए डिनर लगा देती हूँ।
मेरे लिए क्यों? तुम मेरे साथ डिनर नहीं करोगी? अच्छा भूख लग रही थी तुम्हें, कर लिया क्या पहले ही डिनर?
आज तक तुम्हारे बिना डिनर किया है क्या जो आज कर लेती? मुझे नहीं खाना है कुछ भी।
आज तुम अपनी फ्रेंड से मिलने गई थी ना? हम्म, जरूर वहां कोई बात हुई होगी, किसी ने कुछ कह दिया है क्या?
मुंबई जैसे शहर में सरवाइव करना कितना मुश्किल है ये तुम जानती हो ना करण। ऊपर से यहाँ की लाइफ इतनी लेविश है। मेरी फ्रेंड के पास इतनी महंगी महंगी गाड़ियाँ हैं, इतनी महंगी महंगी ज्वेलरी है। अब मैं उनसे कंपेयर तो नहीं कर सकती, पर अगर हमारे पास कोई प्रॉपर्टी है जिसे बेचकर हम अपने शौक पूरे कर सकते हैं तो हमें करना चाहिए ना।
अरे बिल्कुल करना चाहिए। तुम्हारे पेरेंट्स अगर तुम्हें कुछ दे रहे हैं तो तुम बिल्कुल उस प्रॉपर्टी को ले लो।
मैं तुम्हारी पुश्तैनी प्रॉपर्टी की बात कर रही हूँ जो गांव में है। या जेठ जेठानी को कह दो कि हम उन्हें प्रॉपर्टी दे देते हैं, उनके बदले हमें कैश दे दे।
<laughs>
वो लोग तो दिन भर खुद गायों के बीच रहते हैं। एंड्रॉयड फ़ोन भी नहीं है वहाँ किसी के पास। <laughs> वो कहाँ से हमें कैश देंगे? और दूसरी बात ये कि मेरे गांव की प्रॉपर्टी का कोई हिस्सा बचा ही नहीं। याद है जब हम एमबीए कर रहे थे तो तुम्हें एक स्टार्टअप करना था, रेस्टोरेंट वाला, उसके लिए पैंतालीस लाख रुपए कहाँ से आए थे? गांव की ज़मीन बेची थी, तब मेरा हिस्सा तो वही ख़त्म हो गया और रेस्टोरेंट तुम चला नहीं पाई।
अरे मैं नहीं चला पाई रेस्टोरेंट, तो रहने दो ना। तुम्हें चाहिए घर में बना हुआ खाना। अगर मैं रेस्टोरेंट को टाइम देती तो तुम्हें जो तीन टाइम खाना बना बनाया मिल जाता ना, वो नहीं मिलता। <laughs> छोड़ो इस बात को। पैंतालीस लाख में आज के ज़माने में होता क्या है?
कुछ दिन बाद पायल की फ्रेंड्स उसके घर किटी पार्टी के लिए आती है और जहाँ सबके बच्चे हो वहाँ डिस्कशन किस टॉपिक पे होगा ये तो आप जानती ही हैं।
अब तू भी ना बेबी कर ले, फिर मेरे नव्या के साथ खेलने के लिए एक दोस्त हो जाएगा।
अरे तो तू कर लेना एक और बच्चा। नव्या की फ्रेंड दिलाने के लिए मैं इतना रिस्क नहीं ले सकती भाई। यू आर थर्टी ऑलरेडी, अब ड्रामा मत कर, फिर बच्चा होगा भी नहीं। बेबी के बाद ही फैमिली कंप्लीट होती है पायल। जब तक खुद का बच्चा नहीं होना तब तक पति दस अफेयर चला लेता है। कितनी बार तो एक्स के साथ भी रिलेशनशिप में रहते हैं, पर जैसे ही बच्चा हाथ में आता है पति ठीक लाइन पर आ जाता है। समय से घर पर आना, समय से जाना, और इसका फोकस ना पैसे कमाने की ओर ज़्यादा बढ़ जाता है। अच्छा, फिर तो शायद अब बेबी प्लान करना ही पड़ेगा मुझे। और पायल बेबी प्लान करना शुरू कर देती है। तीन महीने बाद उसे पता चलता है कि वो माँ बनने वाली है। सुबह सुबह उठकर करण ऑफिस जा रहा होता है कि पायल की आंख खुल जाती है। आज ऑफिस मत जाओ ना Karan, I am not feeling good. अरे ये तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई है पायल। दो दिन ऑलरेडी मैं तुम्हारे कारण छुट्टी ले चुका हूँ। आज ऑफिस नहीं गया तो बॉस कहेंगे कि घर पर ही बैठो, और जॉब चली गई ना तो इस आने वाले बच्चे का खर्चा कैसे चलेगा बताओ? उसका छोड़ो, हमारा खर्चा कैसे चलेगा? तुम एक काम करो, मम्मी से बात करो, उन्हें यहाँ बुला लो, वो तुम्हारा ख्याल अच्छे से रख लेंगी और मैं ऑफिस जा पाऊंगा। पीछे से मुझे तुम्हारी टेंशन भी नहीं रहेगी, वरना ऑफिस में होकर भी ना मेरा ध्यान तो यहीं रहेगा, क्या ही काम कर पाऊंगा मैं वहाँ।
करण की बात मानकर पायल अपनी माँ को कॉल लगाती है। तीन तीन बार कॉल किया, मम्मी कहाँ हो तुम? अरे बेटा मैं तो गोवा आई हूँ, बेटे बेटियों की शादी हो गई, बहू को बच्चा हो गया, अब नहीं घूमूंगी तो कब घूमूंगी? पता क्या कह रही थी तू?
मैं प्रेग्नेंट हूँ मम्मी, कुछ दिनों के लिए मेरे पास आओ ना।
अरे इतनी क्या जल्दी थी बेटा तुझे? बहू के बच्चे को साल भर हुआ नहीं कि तूने नंबर लगवा दिया। अब मैं नहीं आने वाली, पागल समझाया क्या तूने मुझे? प्रेम के बेटे की चड्डियां धो धोकर मेरी उंगलियां गल गई है, अब तेरी उल्टियां साफ करूं। एक नर्स रख ले या उससे अच्छा अपनी उस गंवार जिठानी को ही बुला ले।
आप नहीं आ रहे हो मम्मी?
अरे मेरी भी तो उम्र देख बेटा, मेरे घुटने जवाब दे रहे हैं। यहाँ के बाद मेरी मनाली की ट्रिप है, वो टिकट कैंसिल कराऊंगी तो पैसे भी चले जाएंगे। और मैं वहाँ आ भी गई ना तो पता चला मेरा भी काम तुझे करना पड़ गया। इसीलिए कहती हूँ कि अपने गांव से अपनी जिठानी को बुला ले। वो ठहरी जवान, आराम से भाग भाग कर घर का सारा काम कर देगी। बर्तन वाली को भी हटा देना, वही सब कुछ संभाल लेगी। घर में दो पैसे बचेंगे।
अरे पर मम्मी वो तो गांव की गवारन है।
अरे पर तुझे तो अपने काम से मतलब है ना, अपना काम निकलवा ले फिर भेज देना उसे।
और वो पायल जो दिवाली होली पर भी अपनी जेठानी को फोन नहीं करती थी, वो आज अपनी जेठानी को फोन लगाती है। नमस्ते भाभी जी, कैसी हैं आप?
अरे बहू तू सब ठीक तो है बेटा? कितनी बार फोन मिलाया हमने तुझे, बात ही नहीं हो पाई। हर बार कोई औरत फोन उठाकर कहती थी रॉन्ग नंबर।
<laughs> कोई सर्वर प्रॉब्लम होगा भाभी, वो छोड़िए। <laughs> हमारे घर का चिराग आने वाला है, मैं माँ बनने वाली हूँ। मेरी तो सास के बराबर आप ही हैं। ये कह रहे थे पहले भाभी को ही बताओ, तो सीधा आपको बताया। बहुत दिन हो गए भाभी आपसे मिले, अब ना सब छोड़ छाड़ कर यहाँ आ जाइए मिलने हमसे, टिकट करवा देती हूँ।
<laughs> हाँ हाँ मैं आ रही हूँ, बहुत बड़ी खुशखबरी सुनाई है तुमने, अभी आती हूँ।
और बिना देरी किए अपने एक हाथ में लोहे का बक्सा और सर पर पोटली रखे मीना अपनी देवरानी के फ्लैट पहुंच जाती है, जहां आसपास के सभी प्लॉट वाले झांक ढक कर उसे देखने लगते हैं।
Oh my God, so low class. इनको बुलाकर तो पायल ने अपनी बनी बनाई रेपुटेशन खराब कर ली।
जैसे ही मीना पायल के घर के दरवाजे पर पहुंचती है, पायल उसे इस तरह देखकर चौंक जाती है। ओह माय गॉड भाभी, आपके पास अच्छी ट्रॉली भी नहीं थी क्या? ये बक्सा कौन लेकर आता है आजकल? किसी ने आपको देखकर कुछ पूछा तो नहीं ना?
अरे नहीं नहीं बहू, किसी ने कुछ नहीं पूछा।
हाँ चलो ये अच्छा हुआ किसी ने कुछ पूछा नहीं। और अगर कोई पूछे ना तो कुछ मत कहिएगा, सीधा कहिएगा कि पायल से बात कीजिए। वो क्या है ना भाभी, यहाँ के लोग ना बड़े तेज बनते हैं, आपको चरा कर चल जाएंगे।
अब ये सब छोड़ पायल, ये बता कैसा महसूस कर रही है तू?
ठीक तो नहीं लग रहा है भाभी, कुछ खाने का भी मन नहीं हो रहा, ऊपर से मेरी कुक भी बीमार हो गई है। ये सुनते ही मीना सीधा फ्रेश होकर आती है और किचन में जाकर खाना बनाना शुरू कर देती है।
कैसा काम करती थी तेरी कुक पायल, सारी की सारी बर्नियां खा ली है, राशन भी ध्यान से संभालती नहीं वो, हैं? पक्का चोरी करती होगी। खैर बर्तन वाली कब आने वाली है?
पता नहीं भाभी, इनका ना कोई फिक्स नहीं होता, जब मन होता है तब आती है। बर्तन साफ करने हैं क्या? मैं कर देती हूँ। आ, वैसे उठा तो नहीं जा रहा।
अरे हट पागल, तू क्यों उठेगी? तू पैर ऊपर कर और सो जा, मैं हूं ना, मैं सब देख लूंगी।
और मीना झाड़ू उठाकर पहले पूरे घर में झाड़ू लगाती है, फिर पोछा करती है और रसोई में रखे बर्तन धोती है और फिर नाश्ता बनाना शुरू करती है।
उठ जा पायल, कुछ खा ले, फिर से सो जाना। हाँ।
पायल जैसे पहला निवाला मुंह में लेती है उसे उल्टी आने लगती है और वो वहीं फर्श पर उल्टी कर देती है।
ओहो, चलो कोई बात नहीं, ऐसी अवस्था में ना बार बार उवा भी आती ही है। तू अनारदाना खा, तब तक मैं उल्टी साफ कर देती हूँ।
मीना बिना घिन किए अपनी देवरानी की उल्टी साफ कर रही होती है, पर फिर भी पायल के मन में उसके लिए जरा भी प्यार नहीं आता। वाह मम्मी मान गए, सही कहा था तुमने, अपनी जेठानी को बुला ले। क्या औरत है ये, घिन भी नहीं आती इसे। पर ये क्या ही घिन करेगी, ये तो उसकी लाइफस्टाइल है। वैसे दो घंटे में सब कर दिया इसने।
भाभी ये सब हो जाए ना तो वॉशिंग मशीन में कपड़े डाल दीजिएगा। ओ नहीं नहीं, आपको तो चलानी भी आती नहीं होगी, मशीन बेकार में ख़राब हो जाएगी।
इसी तरह दिन बीतने लगते हैं। मीना दिन भर अपनी देवरानी की सेवा करती और रात को ऑफिस से आए देवर के लिए खाना भी बनाती। एक शाम,
आह क्या खुशबू आ रही है, दाल मखनी बनाई है क्या भाभी आपने? खाना तो बड़ा अच्छा बना दिया भाभी।
काहे का अच्छा, न चाउमीन बना पाती है न पिज्जा, ये रोटी सब्जी ये खाना होता है क्या? दिमाग खराब हो गया मेरा तो ये खा खा कर। मैं चेंज करने जा रही हूँ, हम डिनर करने बाहर जाएंगे। ये सुनकर मीना भी कमरे में तैयार होने चली जाती है। दस मिनट बाद सभी अपने कमरे से बाहर आते हैं।
कहाँ जाना है?
अच्छा तो ये आप तैयार होकर आई हैं, ऐसे साड़ी पहनकर? इस शहर में कोई साड़ी नहीं पहनता भाभी। आप खाना बना लीजिए और खाकर सो जाइएगा, मैं और करण ही रेस्टोरेंट जा रहे हैं। वो कहना भाभी, अब दिन भर आप घर पर रहती हो तो हम दोनों को प्राइवेसी भी नहीं मिल पाती ना, वी नीड सम टाइम.
पहले तो कुछ दिन पायल अपनी भाभी से ढंग से बात करती थी, पर धीरे धीरे वो अपनी भाभी की इंसल्ट करने लगी थी। कुछ दिनों बाद पायल की फ्रेंड्स पार्टी के लिए उसके घर आती है।
ड्रिंक ला दीजिए और ये प्लेट्स उठाकर ले जाइए भाभी।
अरे पर कोल्ड ड्रिंक पीने से अभी तुम्हारे गले में दर्द हो सकता है।
मुझे आप मत सिखाइए मुझे क्या पीना है क्या नहीं। आपको जिस काम के लिए बुलाया गया है ना वो काम करिए। मीना झूठे बर्तन उठाकर रसोई में चली जाती है।
अच्छी काम वाली ढूंढी है भाई तूने, दो घंटे से तेरी बात सुन रही है पर सारा काम करी जा रही है। आज के ज़माने में कोई काम वाली इतना नहीं सुनती। कितने में रह रही है यहाँ पर?
पागल है क्या प्रिया, ये काम वाली नहीं है, जिठानी है पायल की।
अरे काहे की जिठानी? अरे भाई ऐसा खाना बनाती है कि क्या बताऊं। जो राशन पंद्रह दिन में खत्म होता था अब हफ्ते हफ्ते में खत्म होने लगा है। मुझे तो लगता है ये सामान छुप छुप कर बाहर किसी को दे रही है। एक तो इनके कारण इतनी इंसल्ट होती है, मैं किसी को घर पर बुला भी नहीं सकती। कपड़े देखे इनके, वो तो मेरी प्रेगनेंसी की बात है तो मुझे इन्हें झेलना पड़ रहा है, वरना ऐसे लोगों को मैं तो मुंह भी ना लगाऊं। पायल अब हद ही कर देती है। वो आए दिन किचन में खड़ी होकर ये देखती कि उसकी भाभी किस चीज में कितना सामान यूज कर रही है।
कुछ चाहिए क्या बहू? क्या ला दूं बोल?
कल तो शीशी में तेल आधा था भाभी, ये अचानक चौथाई कैसे हो गया? सुबह तो कुछ बना भी नहीं था, मैंने तो ब्रेड जाम खाया था। तेल पीती है क्या आप?
अरे सुबह सुबह करण ने कहा था पराठे बनाने के लिए, और उसके बॉस के लिए भी दो टिफ़िन पैक करवाई उसने, तो उसी में तेल खत्म हो गया। तू सो रही थी ना तो तुझे पता नहीं चला होगा। वैसे तेरा ना सातवां महीना चल रहा है। ये सुनते तेरे भैया तो खुद ही उतावले हो गए। मैंने भी कहा पहली गाड़ी पकड़ो और आ जाओ, आज शाम को फ्लाइट से पहुंच जाएंगे।
फ्लाइट के पैसे कहाँ से आ रहे हैं उनके पास? और फ्लाइट में पहले कभी चढ़े हैं क्या? अच्छा, अब अगर छोटा भाई खर्च उठा ही रहा है तो फ्लाइट में ही उठेंगे, सही है। और शाम को जैसे ही प्रियतम घर पर आता है, उसे देखते ही पायल सीधा उठकर अपने कमरे में चली जाती है और ऐसे मुंह सुजाकर बैठ जाती है मानो उसका कोई दुश्मन आ गया हो।
शायद मुझे नहीं आना चाहिए था। मीना बहू को मेरा यहाँ आना ठीक नहीं लग रहा है। वैसे भी बहुत सारा काम बाकी है। ऐसा करता हूँ कल सुबह की गाड़ी पकड़कर वापस चला जाऊंगा। अरे पर फिर आपकी वो मीटिंग? मीटिंग हो सके तो आज ही कर लूंगा।
तभी पायल के फोन पर करण का फोन आता है।
सुनो ना पायल, आज बॉस के साथ कुछ कलीग्स आने वाले हैं, खाना वाना रेडी कर लो।
पायल फौरन बाहर जाती है और अपनी भाभी से कहती है, जल्दी खाना वगैरह रेडी कर लीजिए, सात आठ लोग आ रहे हैं ऑफिस से, करण के प्रमोशन की बात है, जल्दी कीजिएगा भाभी। मीना रसोई में जाती है और काम करना शुरू कर देती है। कुछ देर बाद ऑफिस से करण के साथ उसके कलीग और बॉस आते हैं। सोफे पर बैठे प्रियतम को देखकर वहीं खड़े के खड़े रह जाते हैं।
ओह माय गॉड सर, आप यहाँ? आप कब आए सर? आपने बताया होता हम आपको लेने आ जाते। तुमने बताया नहीं प्रियतम, सर तुम्हारे रिलेटिव है, साथ में मैम भी आई है क्या सर?
तभी किचन से हाथ में ट्रे लेकर मीना बाहर आती है।
अरे मैम आप क्यों काम कर रही है, हम करते ना। प्रेम यार मैम को बिठाओ, हमारी कंपनी की सीईओ है ये। प्रोटोकॉल नाम का चीज़ होता है या नहीं? हमारे लिए तो आप प्रेरणा है मैम। इतना सब कुछ होने के बाद भी गांव में रहना, <laughs> इस लाइफस्टाइल में रहकर भी इतनी बड़ी अंपायर की मालिक होना, चौबीस घंटे काम करती है आप। We want to be just like you.
आपको शायद कोई गलतफहमी हुई है, ये तो मेरी जेठानी है, गांव में रहती है।
मिल्की ट्रे, इस कंपनी के ऑनर प्रियतम सर और मीना मैम ही हैं। भैया ये कंपनी आपकी है? मैं आपकी कंपनी में इंजीनियर हूँ।
एमबीए के बाद याद है जब तेरी नौकरी छूट गई थी, फिर जिस लीड से तुम्हारे पास इस जॉब की इन्फॉर्मेशन आई थी वो मेरे ही पीए ने भेजी थी। मुझे पता था अगर तुझे ये बात पता चली तो शायद तू ये पोस्ट ना ले। <laughs> ये सब छोड़ो मीना, तुम चाय लगाओ।
पायल को कुछ समझ में नहीं आता, वो वहीं की वहीं खड़ी रह जाती है। अपनी जिस जेठानी को वो नौकरों की तरह ट्रीट कर रही थी, वो उससे भी ज़्यादा पढ़ी लिखी और इतने बड़े कंपनी की ऑनर थी। करोड़ों की प्रॉपर्टी होने के बाद भी इतनी सीधी, इतनी घरेलू। अपने सामने ये सब देखकर पायल का मन ग्लानि से भर जाता है। वो फूट फूट कर रोने लगती है।
भैया भाभी मुझे माफ़ कर दीजिए। कितनी जिल्लत की मैंने आप दोनों की। आपको आए हुए एक मिनट नहीं हुआ था भैया कि मैं आपके सामने से उठकर चली गई। आप चाहे तो इस फ्लैट के जैसे न जाने कितने फ्लैट खरीद सकते। पर फिर भी मैंने भाभी पर राशन चोरी का इल्ज़ाम लगाने से पहले सोचा भी नहीं। मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा किस मुँह से मैं आप लोगों से माफ़ी मांगू।
अरे पगली, ये गलतियाँ बच्चे नहीं करेंगे तो हम जैसे बूढ़े करेंगे क्या? तो बस इन चीज़ों की टेंशन छोड़ और हमारे खानदान के वारिस को जन्म देने की फ़िक्र कर। भगवान ने ऐसे भी मुझे इस सुख से वंचित रखा है। कम से कम तेरे बच्चे को ही देखकर मैं खुश हो जाऊँगी।
बच्चा मेरा नहीं होगा भाभी, ये आप ही का होगा।
और मीना बिना एक भी बार सोचे पायल को माफ़ कर देती है और पायल का परिवार फिर से एक हो जाता है।